Welcome back to KS Educational, Supraveen आप लोगों के साथ। और अगर आपने IBPS PO mains का एग्ज़ाम दिया है तो आपके दिमाग में ये बात होगा कि जितना आखिर अटेम्प्ट हम लोगों ने लिया है क्या वो सफिशिएंट है, क्या हम लोग आगे पीओ मेंस के बाद इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करें, क्या मेरा सिलेक्शन होगा या फिर जो मेरा अटेम्प्ट है क्या उतना सफिशिएंट था। तो देखिए, पहली बात कि आप उस कैंडिडेट में से हैं जो कुछ अलग थे। देखो, प्री में हर कोई बैठता है, लेकिन जब मेंस की बात करते हैं तो कुछ सेलेक्टेड कैंडिडेट ही बैठता है और उसमें से आपका फाइट हो रहा है। और उस फाइट में भी दो तरीके के कैंडिडेट हैं जो कि बहुत ज़्यादा अपने प्रिपरेशन के लेवल को अच्छा किए हुए हैं और एक वो हैं जो कि नॉर्मली थोड़ा सा कम है। अब अगर मैं पेपर की बात करूं तो आपने देखा होगा कि क्या लेवल था रीजनिंग का, क्या लेवल था आपका क्वांट का। लेकिन ऐसा नहीं है कि रीजनिंग का ही लेवल बस मैंने टफ देखा, आप अगर क्वांट में देखोगे तो उसका भी लेवल बहुत अच्छा था और हम लोगों को एक अच्छा अटेम्प्ट लेने में काफ़ी टाइम लग रहा था। मैंने देखा कि नॉर्मली स्टूडेंट का अटेम्प्ट जो है वो 70, 75, 60, 65 इसी तरीके का रहा। तो इस सिनेरियो में जो आप लोगों ने अटेम्प्ट लिया है वो कितना सेफ है। सबसे पहली बात मैं हमेशा बोलता हूँ, मेंस जो है ना वो ऑल अबाउट नॉलेज है। और ऑलरेडी जब आप प्री क्लियर करके मेंस में गए हो मतलब आपके पास नॉलेज है। और यहाँ पर अगर आपने स्पीड और अपना नॉलेज दिखा दिया तो फिर आपको कोई नहीं रोक सकता इस एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए। आपने ये भी देखा होगा कि रिसेंटली जब पीएनबी के द्वारा कुछ वैकेंसी एडिशन किया गया, जिसमें कि लगभग आपका 100 113 कुछ वैकेंसी का दिया गया है कि एडिशन है, तो इससे पहले भी बहुत सारा ऐसा बैंक है जिसने कि अपना वैकेंसी एडिशन दिया है। तो केस में कितना इम्पैक्ट पड़ेगा स्टूडेंट के परफॉर्मेंस पे, स्टूडेंट के कट ऑफ पे, स्टूडेंट का टोटल अटेम्प्ट पे। मैं आपको एक बात बताता हूं कि जब कोई भी टफ हो एग्जाम होता है, मतलब ये समझो कि उसमें सिलेक्शन का चांस आपका बहुत ज़्यादा होता है। जितना आपका एग्ज़ाम इजी है उतना ही सिलेक्शन का चांस आपका कम होगा, क्योंकि नंबर ऑफ अटेम्प्ट सभी का ज़्यादा होगा। अगर टफ एग्जाम है तो नंबर ऑफ अटेम्प्ट सभी का कम होगा, कट ऑफ और कम जाने का चांस होता है। और जो हम लोगों ने 2023 में लेवल देखा वो बहुत बहुत अच्छा लेवल, और इवन मैं बोलूँ कि पसीना छुट, ये आपको पसीना दिला देने वाला ऐसा आपका क्वेश्चन का लेवल था रीजनिंग का, क्वांट का।
हालांकि मैं देखा रिव्यू में कि हर कोई लगभग रीजनिंग को बहुत ज़्यादा टफ बता रहे हैं, but most of the student के लिए क्वांट भी आपका टफ था। अगर आपने यहाँ करंट अफेयर्स में अच्छा स्कोर किया है तो वही आपका नैया पार लगाएगा। अब मैं ओवरऑल अगर आपको बताऊं कि कितना आपका सेफ अटेम्प्ट होना चाहिए था IBPS PO mains में, जो लेवल हम लोगों ने देखा, क्योंकि देखो ये तो क्लियर है कि तीन बच्चे में से एक बच्चे का इंटरव्यू के लिए सिलेक्शन होगा, मतलब थ्री इस टू वन का रेशियो यहाँ पर चलता है IBPS PO mains में। तो इस केस में मैं इतना मान रहा हूं कि अगर आपने 70 या 70 प्लस का अगर अटेम्प्ट लिया है और आपका एक्यूरेसी ठीक है, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव अगर, डिस्क्रिप्टिव अगर आपने बहुत अच्छा अटेम्प्ट लिया है तो आप इंटरव्यू के लिए आगे बढ़ सकते हो। मेरा जो अपना खुद का मानना है, इवन मैं बोलूं कि इतना भी आपका नहीं जाने वाला है, माइट बी स्लाइट डिफरेंस होगा, लेकिन इसी के आसपास आपका रहेगा। तो बहुत अच्छा आपका एग्जाम का लेवल था, बहुत अच्छा हमें कंपटीशन देखने को मिलेगा और यहाँ पर जब एग्जाम का फाइनल रिजल्ट आएगा तो काफ़ी शॉकिंग भी होने वाला है, ठीक है। तो अगर आपने जो मैंने बताया उस लेवल तक अगर आपने अटेम्प्ट लिया है तो don't worry, आप इंटरव्यू के लिए आगे बढ़ो और आगे जो आपका एग्जाम है उस पर फोकस करो। मैं यही IBPS PO mains में आप लोगों के साथ एक्सपेक्टेड कटअप पे यही बस डिस्क्लोज करना चाहता हूं, क्योंकि यहाँ पर जो एग्ज़ाम का लेवल है ना वो दिन प्रतिदिन कुछ अलग और कुछ डिफरेंट देखने को मिल रहा है। राइट my dear friends, तो इसे प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ।